ये आलिशान बस्ती जितनी खूबसूरत दिख रही है उतनी ही विरान भी है यहां दूर दूर तक कोई नहीं रहता सिर्फ घुप सन्नाटा चीन के उत्तरपूर्वी प्रांथ लिया उनिंग में देश के अरब पतियों के लिए प्रेमस रियल स्टेट कमपनी ग्रीन लैंड में 2010 में मल्टी मिलेनियर प्रजेक्ट की शिरुवात की थी लेकिन दो सालों के बाद इस परियोजना को छोड़ दिया गया इसके लिए चीन की प्रॉपर्टी बजार में गिरावट को जिम्मेदार माना जाता है स्टेट कैस्ट मेंशिन नाम की इस महंगी बस्ती को बनाने का ख्वाब दिखा गया था यहाँ यूरोपियन स्टाइल के 207 पिला का प्रोजेक्ट शिरुप किया गया था लेकिन किसी कारणवश ये प्रोजेक्ट पूरा नहीं हुआ इसे आदे अधूरे बने घरों के साथ छोड़ कर जाना पड़ा पिरान पड़ी ये जगह किसी भूतिया शहर से कम नहीं लगती लेकिन समय केस में बड़े बदलाव हुए फिलहाल यहां स्थानिय किसान खेती करते हैं और अपने जानवर रखते हैं वैसे यहां सरकारी महमानों को ठहरानी की सोची गई थी मगर ये हो न सका स्थानिय लोगों के मताबिक फ्रष्टाचार की वजह से ये मैंशन बस नहीं पाए वरना इनकी कीमत आज करोरों में होती और ये भूतिया बस्ती चीन की एकलौती भूतिया बस्ती नहीं है जिसको आधा अधुरा छोड़ा गया है चीन के कई अलाकों में ऐसी कई जगए हैं जो चीन के बाजार में होती उतल पुधल की वजह से बस नहीं पाए